नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों, जब भी आप अपनी फसल के अंदर कोई भी कॉम्बिनेशन, कोई भी दवाई का छिड़काव करते हो, तब आपके मन में आता है कि इन दवाइयों का, इन कॉम्बिनेशन का रिजल्ट कैसे बढ़ाया जाए, इसकी एफिशिएंसी आपके फसल के अंदर बढ़ाने के लिए आप क्या करते हो और अलग अलग प्रकार के स्टिकर का इस्तेमाल करते हो। जब दुकान में जाते हो तो दुकान में कई प्रकार के स्टिकर आपको दिखाई देते हैं, तब आपके मन में ये कंफ्यूजन ज़्यादा बढ़ जाता है दवाइयों से ज़्यादा कि भाई कौन से कंपनी का स्टिकर मुझे इस्तेमाल करना चाहिए। और इसमें भी एक नई नई बातें, स्टिकर, Spreader, पेनिट्रेटर, ये अलग अलग कंसेप्ट आपके सामने रख दी जाती है और आपको ही कंफ्यूजन वहाँ पे ज़्यादा बढ़ जाता है। तो द, मतलब स्टिकर का इस्तेमाल आपको सिर्फ बारिश के मौसम में करना है या फिर किसी पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन में करना है या फिर कहाँ पे करना है और कहाँ पे नहीं करना है, ये सभी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली, पूरी जानकारी मिलने वाली है। उसी के साथ साथ आपको आज के इस वीडियो में Top 5 वाले बेस्ट वाले स्टिकर का जानकारी भी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो बने रहे मेरे साथ वीडियो के अंत तक। मैं हूं दिवराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो किसान भाइयों, Top 5 sticker के बारे में बात करने से पहले स्टिकर क्या है, पेनिट्रेटर क्या है, Spreader क्या है, उसके बारे में अभी हम जान लेते हैं। तो स्टिकर मतलब क्या होता है? स्टिकर यानी कि उसको चिपकाना। सिर्फ जो दवाइयों के अंदर, जो कॉम्बिनेशन के अंदर आप जो भी अगर किसी बॉटल पे लिखा है ये सिर्फ स्टिकर है, या फिर उसके ऊपर लिखा होता है कि स्टिकर, बाकी पेनिट्रेटर वगैरह या फिर Spreader वगैरह कुछ भी लिखा नहीं होता है, तो वो सिर्फ स्टिकर होता है। तो वो स्टिकर क्या काम करता है? आपकी दवाइयों का सिर्फ चिपकाने का काम करता है आपके पौधों के ऊपर, आपके पौधों के पत्तियों के ऊपर। तो ये स्टिकर का काम हो गया। लेकिन कई बॉटल पर ऐसा लिखा होता है कि भाई स्टिकर, पेनिट्रेटर और Spreader. और अभी ये पेनिट्रेटर और Spreader क्या होता है? Spreader यानी कि सिंपल है, Spreader है उसके नाम में ही अर्थ है। अगर कोई दवाई आपका छिड़काव करते हो और आपने उसमें स्टिकर और Spreader वाला दवाई, मतलब जो भी अच्छा वाला स्टिकर डाला है, उसमें Spreader का भी एक गुणधर्म है। तो Spreader क्या करता है, उस पत्ती पे चारों तरफ फैलाने का काम, उस दवाई को फैलाने का काम आपका Spreader करता है। और पेनिट्रेटर क्या करता है, पेनिट्रेटर यानी कि उस दवाई को, मतलब कोई कॉन्टेक्ट वाला फंजीसाइड भी होगा तो जहाँ पे जो दरारें होती है, जो भी एक पत्तियों के अंदर जो बारीक अति सूक्ष्म आकार की दरारें होती है, उसके अंदर आपका कॉन्टेक्ट फंजीसाइड अच्छी तरीके से पहुंचाकर आपके फसल के अंदर फंगस नहीं आने देता है। मतलब फंजीसाइड होना भी ज़रूरी है उसके अंदर, सिर्फ स्टिकर, Spreader और पेनिट्रेटर के सारे ये काम नहीं होता है। कहीं पे कंफ्यूजन भी होता है कुछ किसानों का। तो भाई अच्छा वाला पेनिट्रेटर क्या करता है, कॉन्टैक्ट जैसे फंजीसाइड को भी अच्छी तरीके से एफिशिएंटली काम करने को मजबूर कर देता है। तो आपके मन में ये तो कंफ्यूजन दूर हो गया होगा कि भाई स्टिकर अलग है, पेनिट्रेटर और Spreader अलग है। तो कई बॉटल में क्या होता है, सिर्फ स्टिकर होता है। तो स्टिकर का इस्तेमाल करके क्या करोगे भाई साहब, सिर्फ चिपकाने का काम करेगा। और ये चिपकाने के चक्कर के अंदर अगर आपके दवाइयों का कॉन्सेंट्रेशन अगर पत्तियों के ऊपर ज़्यादा बढ़ गया है तो वहाँ पे स्कॉर्चिंग भी आ सकता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, हल्के वाले स्टिकर का इस्तेमाल करने से अच्छा है कि आप स्टिकर, पेनिट्रेटर और Spreader तीनों एक साथ मिलने वाले जो भी Spreader या फिर sticker है, जो भी दवाई मिलती है आपको, उसी का इस्तेमाल आपको sticker के तौर पर आपके फसल के अंदर छिड़काव के लिए करना है। तो अभी ये मार्केट में कौन से पांच प्रकार के बेस्ट वाले sticker है ये तो मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन sticker का इस्तेमाल आपको आ, करना है नहीं करना है ये आपके ऊपर है। तो जितने भी हम sticker बता रहे हैं आपको, sticker, spreader और penetrator तीनों क्वांटिटी इसमें होने वाले हैं। तो ये जो बताने वाले ये सभी के सभी Silicon base sticker होने वाले। सिलिकॉन बेस मतलब उसको सिलिकॉन को बेस रखकर इसको बनाया गया है ये फॉर्मुलेशन। इससे क्या होता है, सिलिकॉन भाई उसका पीएच सेवन है, ना ही एसिडिक है ना ही अल्कली, तो ये नॉन आयनिक है, मतलब ये किसी से भी रिएक्शन नहीं कर सकता, मतलब किसी भी कॉम्बिनेशन में डाला तो वो फट नहीं सकता, रिएक्शन नहीं कर सकता। तो इसी की वजह से आपका जो Non ionic sticker यानी कि Silicon base sticker होता है वो किसी के साथ भी रिएक्शन नहीं करता है और सभी कॉम्बिनेशन के अंदर, सभी दवाइयों के अंदर ये रिकमेंड आसानी से किया जाता है। तो अभी हम जान लेते हैं कि वो कौन से वाले पाँच बेस्ट वाले sticker है उनके बारे में। एक पाँचवें क्रमांक से हम एक नंबर के क्रमांक के ऊपर कौन सा वाला sticker है ये जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो के खास बात में बहुत ही बढ़िया वाली बात sticker को लेकर हम बताने वाले हैं। तो किसान भाइयों, जो भी Spreader है हम जो अच्छे क्वालिटी के बताने वाले, Top 5 वाले Spreader बताने वाले, पांचवें क्रमांक से पहले नंबर तक हम जाएंगे तो आप ये अच्छे से समझ लीजिएगा। तो पांचवें क्रमांक पे हमने जो sticker रखा है अच्छी क्वालिटी का, वो आता है राज एग्रीटेक कंपनी का ब्रेक थ्रू। ब्रेक थ्रू के अंदर आपका sticker, Spreader और penetrator ये तीनों के तीनों गुणधर्म होने के कारण ब्रेक थ्रू का अगर आप अपने कॉम्बिनेशन के अंदर या फिर दवाइयों के अंदर डालकर छिड़काव करते तो उन दवाइयों का, उन कॉम्बिनेशन का एफिशिएंसी बढ़कर आपको आपके फसल में बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको आसानी से मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ हमने चौथे नंबर पर रखा है जो कि मध्य महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा बेचा जाता है, हिंदुस्तान एग्रो कंपनी का चिपको। चिपको के अंदर आपको sticker और Spreader ये दोनों गुणधर्म आसानी आसानी से मिल जाएंगे। चिपको के भी आपके दवाइयों के अंदर या फिर कॉम्बिनेशन के अंदर बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ Vestige agro company, Vestige company मतलब आपको पता है ऑर्गेनिक कंपनी है और इसका भी एक प्रोडक्ट आता है Agri82 के नाम से, जिसके अंदर sticker, Spreader और penetrator ये तीनों के तीनों गुणधर्म है। तो Agri82 का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने इसको तीसरे नंबर पे रखा है। अभी दूसरे नंबर पे कौन सा रखा है और पहले नंबर पे कौन सा रखा है ये उत्सुकता तो आपके मन में होगी होगी, लेकिन उससे पहले अगर वीडियो को लाइक कर देंगे तो और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और इससे भी बढ़िया वाली जानकारी हम आपके लिए ला पाएंगे। तो भाई दूसरे नंबर पर है आपका अरिस्टा कंपनी का सिल्वेट गोल्ड, जो कि सबसे ज़्यादा बेचा जाता है महाराष्ट्र के अंदर और बहुत बड़ा ब्रांड भी बन चुका है। तो सिल्वेट गोल्ड के अंदर भी आपको sticker, Spreader और penetrator का गुणधर्म आपको दिखाई देता है। और सबसे पहले नंबर पे आता है जो कि सबसे पहले इन्वेंशन किया था, मेरे हिसाब से उन्होंने अनाउंस किया था कि भाई स्टिकर, Spreader और penetrator का इस्तेमाल आप ज़मीन के माध्यम से भी कर सकते हो। वो है एमवे कंपनी का Apsa 80। ये इसे Apsa 80 भी कहते हैं, Apsa 80 भी कहते हैं। तो कोई आ, मतलब भाई उच्चार कौन सा भी हो, प्रोडक्ट वही होना चाहिए। तो एमवे कंपनी का ये जो Apsa 80 है ये बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। इसके अंदर भी आपको Spreader, sticker और penetrator के गुणधर्म मिल जाते हैं। ये सभी के सभी स्टिकर, Spreader और penetrator नॉन आयनिक होकर सिलिकॉन बेस होने वाले हैं। आप इनमें से किसी एक का भी इस्तेमाल करते हो आपके फसल के अंदर तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। लेकिन उससे पहले खास बात के अंदर आप अच्छे तरीके से सुन लीजिएगा कि भाई आपको इसका इस्तेमाल कब करना है और कब नहीं करना है, जिससे आपको इसके ज़्यादा से ज़्यादा फायदे मिले और कम से कम उसके उससे नुकसान भी होता है तो उस नुकसान से आप बच सके। तो चलिए अभी हम चलते हैं खास बात की तरफ। तो किसान भाइयों, आज के खास बात में हम स्टिकर के बारे में ही बात करने वाले। कई बार क्या होता है, आप कॉम्बिनेशन ठीक ठाक से बनाते हो, उसका डोज भी ठीक ठाक से करते हो, छिड़काव भी ठीक ठाक से करते हो, मतलब जो मात्रा में जो जिस प्रेशर में होना चाहिए उसी मात्रा में करते हो, लेकिन फिर भी इतने सारे मतलब शाम के वक्त करना, सही डोज लेना, ये सब जुगाड़ करके भी आपके फसल के ऊपर अगर स्कॉर्चिंग आ जाए तो किसका दिमाग ख़राब नहीं होने वाला है। तो ये स्कॉर्चिंग आने की वजह कई बार ये जो स्टिकर होते हैं, हल्के क्वालिटी के जो भी स्टिकर होते हैं या फिर बेवजह स्टिकर का कुछ कॉम्बिनेशन के अंदर इस्तेमाल करना, ये भी कारण होता है। क्योंकि स्टिकर, Spreader और penetrator क्या करते हैं, आपकी दवाइयों का पावर बढ़ाते हैं। उस पावर बढ़ाते हैं यानी कि उसका पावर वही रहता है, लेकिन उसी पावर के साथ आपके फसल के अंदर काम करने को प्रेरित करते हैं, उसकी एफिशिएंसी बढ़ाने का काम करते हैं। तो वो एफिशिएंसी बढ़ाने के साथ साथ अगर कई जगह पर पत्तियों के ऊपर अगर गलती से ज़्यादा मात्रा में अगर वो दवाई अगर चिपक गई तो उसका केमिकल रिएक्शन वहाँ होकर वो वहाँ पे पत्ती जल जाती है और उसे आप स्कॉर्चिंग कहते हैं। और उसी स्कॉर्चिंग के कारण आपको आपकी फसल बहुत ही गंदी दिखती है, आपको नुकसान वहाँ पे हो जाता है। तो इसी स्कॉर्चिंग से बचने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि स्टिकर, Spreader और penetrator का कब इस्तेमाल करना है और कब इस्तेमाल नहीं करना है, ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आना चाहिए। तो इसी के साथ साथ मेरे हिसाब से आपको स्टिकर का इस्तेमाल, Spreader और इन penetrator का इस्तेमाल आपको बारिश के सीज़न में करना चाहिए। बारिश के सीज़न में भी अगर आपको लगता है कि भाई मेरा स्प्रेइंग होने के बाद अगर कुछ मेरा स्प्रे अगर धुल जाता है, अगर बारिश के कारण बह जाता है, कुछ स्प्रे आपका पावर डाइल्यूट होकर उसका पावर कम हो सकता है, एफिशिएंसी कम हो सकती है, तो ऐसी सिचुएशन में ही आपको स्टिकर, penetrator और Spreader का स्प्रेइंग के माध्यम से इस्तेमाल करना है। अदरवाइज़ आप उसका इस्तेमाल नहीं भी करते तो कोई ज़रूरत नहीं भाई, खुले मौसम में, गर्मी में और ठंड के दिनों में आपको ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। हालांकि अगर आप रेड माइट को कंट्रोल कर रहे हो या फिर पाउडरी मिल्ड्यू को कंट्रोल कर रहे हो तो ऐसे सिचुएशन में आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, क्योंकि उसमें ज़्यादा कवरेज की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ऐसी सिचुएशन में आप बेझिझक कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको इसका इस्तेमाल ही नहीं करना है। भाई क्यों पैसे वेस्ट कर रहे हो, जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे ही डालो। बहुत सारे किसान देखे कि भाई हर एक स्प्रे में भाई मौसम कौन सा हो, कौन सी भी दवाई हो, डालने का काम करते हैं। तो ये आपको अंधा काम नहीं करना है, आपको आँख खोल कर काम करना है। और इसी के साथ साथ जो Apsa 80 ने डिक्लेयर किया था पहली बार, सबसे पहली बार कि हमारा जो स्टिकर है ये आप ज़मीन के माध्यम से दोगे तो आपके दवाइयों की भी बचत होगी, लीचिंग का जो भी एक दिक्कत आता है, पानी की भी बचत होगी और दवाइयों की या फिर फर्टिलाइज़र की भी बचत होगी। क्योंकि ये क्या करता है, आपके दवाइयों को, फर्टिलाइज़र को क्या करता है या फिर पानी को आपके रूट, फसलों के रूट जोन में लगा कर रखने का काम करता है। इससे क्या होता है, जो लीचिंग होता है, जो भी फर्टिलाइज़र लॉस, वाटर लॉस होता है वो रुक जाता है। और इसी के कारण यहाँ पे आपका अगर भाई महंगे वाली दवाइयों का अगर आप ड्रेंचिंग कर रहे हो, महंगे वाले फर्टिलाइज़र इस्तेमाल कर रहे हो और आपकी ज़मीन हल्की है, वहाँ पे लीचिंग बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको ऐसे स्टिकर, स्प्रेडर और पेनिट्रेटर का बहुत ही अच्छी तरीके से इस्तेमाल करना है। ड्रेंचिंग में करना ही करना है कंपलसरी, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको ड्रेंचिंग के भी वहाँ पे मिल जाएंगे। और अगर आप Apsa 80 के बारे में ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हो तो इस वाले वीडियो के ऊपर क्लिक करके वो वाली जानकारी पा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।